कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ गौरव श्रीवास्तव, आप मेरे साथ देख रहे हैं बात अपने देश की। दोस्तों, बात अपने देश की है, इसलिए इसका सीधा सरोकार आम जनता से है, आम जनता की तकलीफों से है और आम जनता की समस्याओं से है। आज हमारा जो मुद्दा है बहुत ही संवेदनशील है, क्योंकि इसका कहीं ना कहीं जुड़ाव आम जनता की ज़रूरतों से है, आम जनता के स्वास्थ्य से है और आम जनता के उन व्यवस्थाओं से है जिससे अमूमन हर एक नागरिक का सामना पड़। वो व्यवस्था क्या है और वो मामला क्या है और वो मुद्दा क्या है? वो मुद्दा है दोस्तों मिलावटखोरी का। हमारे देश में मिलावटखोरी चरम पर है और मिलावटखोरी जो मुद्दा है वो विशेष किसी राज्य का नहीं है। ऐसा कोई राज्य नहीं है जहाँ पर कंपनियों ने मिलावटखोरी ना की हो। ऐसा कोई व्यवस्था नहीं है जहाँ पर मिलावटखोरी ना होती हो। ऐसा कोई फूड आइटम नहीं है जहाँ मिलावटखोरी ना होती हो। तो आपको शुद्ध आइटम तो अब शुद्ध खाद्य पदार्थ तो मिलने से रहा, वो मिलता ही नहीं है। चाहे दूध हो, चाहे मक्खन हो, चाहे ब्रेड हो, चाहे मसाले हो, चाहे आइसक्रीम हो, चाहे मिठाई हो, ऐसा चाहे जूस हो, ऐसा कोई आइटम नहीं है, ऐसा कोई खाद्य पदार्थ नहीं है जिसमें मिलावटखोरी नहीं होती है। और हमारे जो इसके जिम्मेदार अधिकारी हैं वो अपने हाथ पे हाथ डाल डाल के बैठे रहते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं उनकी भी इस पूरे मामले में संलिप्तता होती है, कहीं ना कहीं उनकी भी इस पूरे मामले में कारगुजारियां होती हैं, जिस कारण आज भी मिलावटखोरी खत्म नहीं हो पाई है। लगातार मिलावट का धंधा जो है वो चरम पर है देश में। कभी दूध में मिलावट होती है तो कभी मिठाइयों में, कभी जूस में मिलावट होती है तो कहीं मसाले में। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि मिलावट के बीच में बड़ी-बड़ी कंपनियां भी शामिल हैं। उनके जाने कितने हजार सैंपल्स लगातार खाद्य सुरक्षा और औषधि विभाग द्वारा फेल हो जाते हैं। और इससे बड़ी बात यह है कि हमारे पास जो लेबोरेटरी है देश में, उनकी संख्या इतनी नहीं है, जाने कितने महीनों तक सैंपल पड़े रहते हैं और ये मामले होते हैं वो आखिरी में जाके दब जाते हैं, क्योंकि मामलों को दबाने की जिम्मेदारी तो हमारे देश के जो महान जो अधिकारी हैं उन्होंने ले रखी है। वो उनका जनता से कोई सरोकार ही नहीं है। वो चाहते ही नहीं है कि आम जनता का स्वास्थ्य ठीक हो। वो चाहते ही नहीं है कि आम जनता जिसका पेमेंट कर रही है, जिसका पैसा भर रही है, वो चीज उनको शुद्ध मिले। उनकी कोई इसमें जिम्मेदारी नहीं है। केवल बड़े-बड़े वादे होते हैं, बड़े-बड़े अधिनियम बनाए जाते हैं, बड़े-बड़े प्राधिकरण बनाए जाते हैं, पर मामला वही होता है ढाक के तीन पात, और इसकी कीमत चुकाती है आम जनता। क्यों? क्योंकि हमारे देश के जो नौकरशाह है वो काम करना नहीं चाहते। हमारे देश के जो नौकरशाह हैं वो केवल नीतियां बनाते हैं। हमारे देश के जो नौकरशाह हैं वो उनका जन, जनता की संवेदना से कोई लेना देना नहीं है। और मैं आपको बताऊं कि ये मामला इतना गहन है कि विश्व में लगभग लगभग हर साल चार लाख से ज़्यादा लोग केवल और केवल मिलावटी सामान को खाने से या मिलावटी खाद्य पदार्थ के कारण मृत्यु प्राप्त हो जाते हैं, उनकी मौत हो जाती है। तो मामला हल्का नहीं है, मामला कम पेचीदा नहीं है और मामला बहुत ही संवेदनशील है, क्योंकि जो मिलावट है वो लगातार हो रही है। कहीं भी ऐसा नहीं देखा जाता कि आपको कोई भी चीज़ शुद्ध मिले और बड़ी बड़ी कंपनियाँ इस पूरे मिलावट के धंधे में शामिल हैं। मैं यहाँ पर बात किसी छोटी कंपनी की नहीं करूँगा, छोटी कंपनियाँ तो करती ही करती हैं, जो आपके छोटे स्तर के व्यापारी हैं वो करते ही करते हैं, पर इसके साथ ही बड़ी कंपनियाँ जो देश के बड़े मानक को पूरा करती हैं, बड़े उनके स्तर हैं, बड़े उनकी गाइडलाइंस हैं और बड़े बड़ी उनकी कंपनियाँ हैं, बड़े बड़े सेटअप हैं, बड़े बड़े उनकी व्यवस्था है, आयात भी आयात भी करते हैं, निर्यात भी करते हैं, उसके बावजूद जब उनके सैंपल चेक करने के लिए जाते हैं तो वो भी उनके फेल हो जाते हैं। इसमें कई बड़ी ई कॉमर्स कंपनियाँ भी हैं जिनके सैंपल्स लगातार फेल हो रहे हैं। व्यवस्थाएँ हो रही हैं, पर कहीं ना कहीं आज भी देखा जा रहा है कि जिस तरह से लगातार मिलावटखोरी के मामले बढ़ रहे हैं, वो आम आदमी के लिए चिंता का विषय है और साथ ही साथ चिंता का विषय है वो हमारे देश के लिए भी, क्योंकि अगर हम साफ खाएँगे नहीं, शुद्ध खाएँगे नहीं, तो निश्चित रूप से हम मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से स्वस्थ नहीं रह सकेंगे। देखते हैं कि हमारी इस पर क्या कुछ बयान आते हैं जनता के, देखते हैं वो रिपोर्ट।
जो हमारे उचित राशन दुकानें होती हैं वहाँ पर एफसीआई के द्वारा प्रदत्त चावलों का ही वितरण किया जाता है। आप लोग के द्वारा जो अभी मुझे संज्ञानित कराया जा रहा है कि चावल में मिक्सिंग की गई है तो जो जिन दुकानों के बारे में आप बता रहे हैं इनके साथ साथ में अन्य दुकानों की भी हम सैंपलिंग करवा लेते हैं। अगर ऐसी कोई गलती है तो उसकी जाँच करा के कार्रवाई की जाएगी। और जहाँ तक मुझे पता है कि इसमें हम जो चावल प्राप्त करते हैं तो एफसीआई से आता है और हमारे गोदाम से सीधे इन दुकानों तक जाता है। यदि किसी ने कोई मिलावट किया होगा तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
तो देखा आपने कि जो खाद्य सुरक्षा अधिनियम है जो 2006 में बनाया गया है, जिसके तहत सारे लोगों को राशन मिलना चाहिए, जो हमारी सार्वजनिक वितरण प्रणाली है, जो सरकारी सस्ते गल्ले की दुकान कहलाती है, उससे जो राशन मिलता है उसमें भी कमियाँ पाई जा रही हैं। बताया जा रहा है कि उसमें भी मिलावट आ रही है। यानी अगर आपको कोई चीज़ मुफ्त मिल रही है या कम रेट कीमत पर मिल रही है तो जरूरी नहीं वो शुद्ध हो, उसमें भी मिलावट आ रही है। ये जो मामला है ये हाल का मामला है, ये मामला रायबरेली का है। वहाँ पर इस तरह के मामले आए हैं कि जो आपको राशन की दुकान से सामान मिलता है या चावल या जो मिलते हैं उसमें भी मिलावट हो रही है। तो सबसे बड़ी बात ये आप खुद देखिए कि सरकारी विभाग तब इसमें अपने आप को नहीं बचा पा रहे हैं, तो आम जनता कैसे मैनेज करेगी, कैसे इस, इस बीमारी से, कैसे इस मिलावटखोरी के धंधे से खुद को बचाएगी। अगर हम मिलावटखोरी की बात करें तो मिलावटखोरी होती कहाँ है?
मिलावटखोरी होती है दूध में, जहाँ पानी भी मिलाया जाता है, जहाँ आप लगातार देखते हैं कई तरह के वीडियो वायरल भी होते हैं कि कहीं सर्फ मिलाया जाता है, कहीं जानवरों की जो है चर्बी मिलाई जाती है, कहीं कुछ मिलाया जाता है, कभी तेल में प्रोटीन मिलाया जाता है, कभी शुद्ध घी में भी तमाम तरह के जो है बसा पदार्थों का उपयोग किया जाता है जो कि नहीं होना चाहिए। लिखा रहता है शुद्ध घी, और उसमें घी के नाम पर केवल और केवल आपको बनाया जा रहा है मूर्ख और खिलवाड़ की जा रही है आपके स्वास्थ्य के साथ। ये सबसे बड़ा मुद्दा है। अगर हम दूध की बात करें, अगर हम घी की बात करें, अगर हम मसाले की बात करें, तो मसाले में भी तमाम तरह की चीजें मिलाई जाती हैं और ऐसी चीजें मिलाई जाती हैं जिनसे आप स्वयं दूर रहते हैं। मिट्टी मिला दी जाती है, घास मिला दी जाती है, ऐसे पत्थरों का जो चूरन होता है वो मिला दिया जाता है, मिर्ची में तमाम चीजें ऐसी मिला दी जाती हैं जिनको खाएँगे तो आपको नुकसान होगा, पर आदमी के नुकसान से, आदमी के स्वास्थ्य से इन मुनाफाखोरों को कोई मतलब नहीं है, कोई सरोकार नहीं है। इनका केवल, इनका केवल और केवल एक ही केवल केवल ये होता है कि हमको पैसा कैसे मिले, हमको लाभ कैसे मिले। और देश में बड़ी-बड़ी कंपनियाँ इस मुनाफाखोरी और इस मिलावटखोरी के धंधे में शामिल हैं। और धंधा क्यों हो रहा है? क्योंकि, क्योंकि हमारा जो सिस्टम है वो सो रहा है। हमारा सिस्टम अगर जाग रहा होता तो इस तरह की समस्याएँ नहीं होती। आप देखते हैं और ये सिस्टम ऐसा सिस्टम है जो केवल और केवल मामले लेता है, मामले के सैंपल दर्ज किए जाते हैं, सैंपल पहुँचते नहीं है, रिपोर्ट क्या आती किसी को नहीं पता, ना ही अपने किसी भी रिपोर्ट को सार्वजनिक करते हैं, ना बताते हैं। और अगर रिपोर्ट आ भी जाती है तो मिलता है केवल और केवल जुर्माना, जबकि हमारे अधिनियम के मुताबिक 1954 यानी उन्नीस सौ चौवन के अधिनियम के मुताबिक सात, तीन साल, सात साल और दस साल तक की सजा है मिलावटखोरी के मामले में, पर सजा अमूनन होती नहीं है। आप कोई भी अखबार उठा कर देख सकते हैं, आप कोई भी मामला उठा कर देख सकते हैं, आप देखेंगे कि मिलावटखोरी में केवल अगर मिलावटखोरी पकड़ी जाती है या खराब पदार्थ मिलाते पकड़ा जाता है या कोई एक्सपायरी डेट का पदार्थ बेचा जा रहा है और पकड़ा जाएगा तो, तो कंपनी पे होता है तो केवल और केवल जुर्माना। ये जुर्माना क्यों किया जाता है, मेरा सबसे बड़ा सवाल यह है। जब आपकी चोरी पकड़ी जाती है, जब आप गलत कर रहे हैं तो जुर्माना क्यों? जो सजा का प्रावधान है वो सजा क्यों नहीं होती है? सजा इसलिए नहीं होती है क्योंकि हमारे अधिकारी किसी को सजा देने की तैयारी नहीं है। उनका कहना है वो एक जटिल से जटिल मामले को इतना हल्का कर देते हैं, इतना मामूली कर देते हैं कि आखिरी में आके उस मामले में केवल और केवल जुर्माना होता है, इसके अलावा कुछ नहीं है। और जुर्माना देकर बड़े-बड़ी कंपनियाँ, बड़े-बड़े सेठ, बड़े-बड़े कारोबारी, बड़े-बड़े व्यवसायी जुर्माना देके अपने आप को बचा लेते हैं और फिर उसी काम में लग जाते हैं जो लगातार वो करते आ रहे हैं।
ये मामला पहला नहीं है। और सबसे बड़ी बात है, इस मिलावटखोरी के धंधे की जो सबसे जो सबसे अच्छा समय होता है वो होता है त्योहार का। दोस्तों, हमारा देश त्योहारों का प्रधान देश है, त्योहार ही यहाँ होते हैं, चाहे रक्षाबंधन कहें, चाहे होली चले, चाहे दिवाली कहें, हमेशा यहाँ पर अलग-अलग धर्म के त्योहार होते रहते हैं। और मिठाई हर त्योहार में बहुउपयोगी होती है। मिठाई के बिना तो कोई त्योहार होता ही नहीं है, चाहे शादी हो, चाहे विवाह हो, चाहे पार्टियाँ हों, चाहे त्योहार हो, सब जगह मिठाई की हमेशा मांग रहती है। पर इस मिठाई में भी लगातार सेंध लगती है और मिठाई में भी मिलावट होती है। लगातार आप देखते हैं कि मंडियों से रिपोर्ट आती है कि कितना खोआ पकड़ा गया, इतना दूध पकड़ा गया, इतना मिलावटी घी पकड़ा गया। पर मेरा कहना उन अधिकारियों से है कि क्या आपको खोया, क्या आपको दूध केवल त्योहार के समय नजर आता है? क्या आपकी ड्यूटी केवल त्योहार के समय है? तमाम तरह की गाइडलाइंस होती है, कोई सुनवाई नहीं होती। अगर मैं राजधानी दिल्ली की बात करें तो तमाम बड़ी कंपनियाँ हैं, उनके यहाँ कोई भी, उनके यहाँ कोई भी खाद्य अधिकारी चेक करने नहीं जाता है। क्यों? सबसे बड़ी बात यह है कि उनके यहाँ कोई करना ही नहीं चाहता है। अब सबसे बड़ी बात यह कि क्यों इस चेक नहीं होता, क्यों जाँच नहीं होती? लगातार अधिकारी जाते हैं और खाना पूर्ति करके चले जाते हैं। बाटन माप विभाग भी है, कभी नहीं जाता। क्या आपके कांटे हैं या जो आपके बैंक बैलेंस हैं, क्या वो सही है? कोई जाँच नहीं। बड़ी बड़ी फैक्ट्री, हजारों फैक्ट्रियाँ दिल्ली में हैं, हजारों फैक्ट्रियाँ देश भर में हैं, लाखों फैक्ट्रियाँ हैं, पर उनकी जो रिपोर्ट है कोई नहीं पूछता। अधिकारी मिलावट का धंधा हमारे देश में पूरी तरह चरम पर है। कोई जानना नहीं चाहता कि मिलावट का धंधा चरम पे है तो उसको कम कैसा किया जाए। आम जनता जो पैसा भर रही है, खर्च कर रही है, उसको शुद्ध सामान क्यों नहीं मिलता। और सबसे बड़ी बात है कि इस गोरख धंधे में बड़ी बड़ी कंपनियों के सैंपल भी लगातार फेल हो रहा है। और ये मामला आज का नहीं है, कई बड़ी कंपनियाँ हैं जिनके सैंपल लगातार फेल हो रहे हैं। और सबसे विचित्र बात तो यह, सबसे दिलचस्प बात यह है कि महीनों तक उन खाद्य सैंपलों की जाँच नहीं हो पाती, जबकि जाने कितनी लेबोरेटरी हमारे देश में है, कितनी जाँच की जो प्रयोगशाला है हमारे देश में है। और सबसे बड़ी बात है कि पूरी तरह जो मिलावटखोरी का धंधा है वो पूरी तरह फैला हुआ है, जाल के रूप में फैला हुआ है और कोई प्रदेश, कोई जिला इसके चपेट से अलग नहीं है। हर साल विश्व में चार लाख लोगों की इस मिलावटखोरी के धंधे के कारण मौत हो जाती है, मिलावटखोरी के कारण मौत हो जाती है। मिलावट खाद्य पदार्थ में होती है जो आदमी खा लेता है, नुकसान भी करता है और उसकी आखिर मृत्यु हो जाती है। फिर भी अब तक कोई कदम नहीं उठाए जाते हैं, केवल और केवल प्राधिकरण और केवल केवल अधिनियम की बातें की जाती हैं और महज जुर्माना लगाकर लोगों को छोड़ दिया जाता है। और सबसे बड़ी बात, क्यों नहीं होती कार्रवाई? क्योंकि हमारे अधिकारी हैं, जो उस विभाग के अधिकारी हैं, उन लोगों की निश्चित रूप से कोई ना कोई संलिप्तता होती है। उन्हीं अधिकारियों की संलिप्तता के चलते कोई काम नहीं हो पाता है और नियम कायदे जो जितने भी बना रखे हैं उनका कोई फायदा नहीं होता है।
नियम कायदे केवल आम जनता के लिए, छोटे व्यापारियों के लिए है, पर जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं, बड़े बड़े व्यवसायी हैं, वो इस मिलावटखोरी के धंधे में पूरे तरह रमे हुए हैं और जितना पैसा हो सकता है उस पैसा उस मिलावटखोरी धंधे से कमा रहे हैं। और ये मुद्दा है, ये संवेदनशील इसलिए भी है क्योंकि अगर आप इस मुद्दे पर लगाम लगा रहे हो, जाने कितनी कंपनियों, कितनी उनकी दुकानें बंद हो जाएँगी। लाखों प्रयोगशाला है, हजारों काम होते हैं, हजारों अधिकारी हैं, पर काम कुछ नहीं होता। F double S A I, food safety and standard authority of India, जो कि ये सिद्ध साफ करती है कि खाना या जो पदार्थ है, खाद्य पदार्थ है, वो आपके लिए अनु, आपके अनुसार है, आपके लिए ठीक है, उसका जो सुरक्षा है वो ठीक है, उसके मानक ठीक है, पर वो मानक कहां तक ठीक है ये तो भगवान जाने या आप जाने। जो उसको खाते हैं वो बीमार क्यों हो जाते हैं? तमाम ऐसे चीजें होती हैं जिनके जिनकी कोई व्यवस्था नहीं, जिनकी एक्सपायरी डेट ही नहीं होती है, और उनको लोग खा लेते हैं और बाद में बीमार भी होते हैं। और जो हर साल विश्व में चार लाख लोगों की मौत हो जाती है, तो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो उस मिलावट के कारण मर भी जाते हैं, उनके परिवार उजड़ जाते हैं। पर यहां पर किसी के परिवार उजड़ने से किसी का कोई लेना देना नहीं है। मिठाई खुली है पड़ी हुई है तो पड़ी हुई है, खाद्य पदार्थ पड़े हुए तो पड़े हुए हैं, मानक पूरे हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, पानी साफ पदार्थ में डाला जा रहा नहीं जा रहा है, कोई मतलब नहीं। केवल केवल जांच के नाम पर सभी जगह खाना पूर्ति होती है और जांच केवल प्रदेश नहीं सारे देश में होती है। और सारे देश की समस्या है कि जो भी खाद्य सुरक्षा औषधि विभाग के लोग हैं वो काम करना नहीं चाहते, वो जांच करना नहीं चाहते। मैं आपको बता दूं, लगातार गाइडलाइंस होती है पर उन गाइडलाइंस का कोई भी अनुपालन नहीं होता, कोई क्रियान्वयन नहीं होता। मैं आपको बता दूं, अभी हाल में ही एक नियम बनाया गया था कि जितनी भी कंपनियां हैं, जितने भी लोग हैं, जितने भी फूड सेफ्टी कंपनियां हैं और जितने भी फूड से जुड़े जो फूड इंडस्ट्रियां हैं, चाहे वो छोटी हो चाहे बड़ी हो, उनमें एक फूड का यानी खाद्य विशेषज्ञ होना चाहिए। खाद्य विशेषज्ञ यानी जिसको उसके खाद्य पदार्थ की जानकारी हो, उसके पैमाने की जानकारी हो, उसके मानक की जानकारी हो, उसकी अच्छाई बुराई की जानकारी हो, उसकी एक्सपायरी की जानकारी हो, ऐसा फूड टेक्नोलॉजिस्ट रखने की बात की ही गई कि एक फूड इंडस्ट्री एक्सपर्ट आपकी कंपनी में होना चाहिए जो कि उसकी टेस्टिंग भी करे, उसको देखे कि क्या वो जनता के लिए ठीक है, जो भेजा जा रहा है क्या वो सही है। ऐसा तो नहीं कि कोई, कोई खराब भी जो मार्केट में चला जाए जिससे कि लोग खा के बीमार हों। ये एक प्रकार से व्यवस्था बनाई गई है और एक गाइडलाइंस है, ये ऑर्डर है गवर्नमेंट का। पर उसके बावजूद आप जाके देख सकते हैं कि देश क्या, उत्तर प्रदेश क्या, अगर राजधानी लखनऊ की बात करें तो राजधानी लखनऊ में भी जाने कितनी कंपनियां ऐसी हैं जहां पर कि फूड सेफ्टी या फूड इंडस्ट्रीस्ट या फूड टेक्नोलॉजिस्ट है ही नहीं। वो केवल केवल लेबर के सहारे चल रही है, कोई मानक नहीं है।
और ना उनसे कोई पूछने वाला है कि आप किसके निर्देशानुसार ये खाद्य पदार्थ बना रहे हैं। जबकि एक गाइडलाइंस भारत सरकार की साफ तौर पर है कि जो भी कंपनी रहेगी, जो भी फूड इंडस्ट्री रहेगी, उसमें एक से दो फूड टेक्नोलॉजिस्ट होना अनिवार्य है। वहां पर एक क्वालिटी कंट्रोल लैब होना अनिवार्य है। पर कितनी जगह लैब होती है आप खुद जानते हैं, मैं भी जानता हूं और हमारे देश की जनता भी जानती है। पर जानता कौन नहीं है? जानता केवल और केवल हमारी सरकार नहीं जानती है कि जो वो आदेश देती है या जो ऑर्डर निकालती है उसका अनुपालन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और इसकी भरपाई पड़ती है देश की आम जनता जो वो मिलावटखोरी का सामान को उपयोग करती है, जो पैसे देने के बावजूद अशुद्ध पदार्थ को खा रही है, उसको उपयोग कर रही है, और जो पदार्थ इतना खराब हो सकता है कि आखिरी में लोगों की जान भी चली जाती है। ये आंकड़े महज आंकड़े नहीं है, ये सत्य है कि पूरे विश्व में लगभग लगभग चार लाख लोगों की मौत मिलावट के सामान को खाने से, उसको उपयोग करने से हो जाती है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि यहां पर कोई सर्वे सर्वा नहीं है, और जो सर्वे सर्वा है वो केवल गाइडलाइंस बना के अपनी अपनी कुर्सी पर बैठे हुए हैं। अगर आंकड़े की बात करें तो क्यों आंकड़े उजागर नहीं होते, क्यों रिपोर्ट नहीं बनाई जाती, क्यों केवल नोटिस नहीं भेजी जाती, क्यों उनकी डिटेल ऑनलाइन सबमिट नहीं है? सबसे बड़ी बात है कि अगर आपकी कोई इंडस्ट्री है तो आपके जो फूड टेक्नोलॉजिस्ट हैं या आपके जो स्टाफ हो उसकी ऑनलाइन रिपोर्ट सबमिट होनी चाहिए। ऐसी व्यवस्था ऑनलाइन होनी चाहिए, पता होना चाहिए कि हाँ इस कंपनी में ये आदमी या ये इंसान इस पोजीशन पे काम कर रहा है, ये व्यक्ति इस पोजीशन पे काम कर रहा है, इस कंपनी में ये इसके निर्देशानुसार इसके ही नेतृत्व में खाद्य पदार्थ बनाया जा रहा है। पर ऐसी व्यवस्था हमारे देश में नहीं है। हम ऑनलाइन चीजों की बात बहुत करते हैं, हम ऑनलाइन पैसे की बात करते हैं, ऑनलाइन व्यवस्था की बात करते हैं, ई कॉमर्स कंपनियों की बात करते हैं, पर हम ऑनलाइन इस बात की बात नहीं करते हैं कि जो भी कंपनियां हो वो भी ऑनलाइन हो, उनमें जो भी स्टाफ काम कर रहा है, जो भी स्टाफ आपका स्किल्ड है, जिसके नेतृत्व में, जिसके निर्देशानुसार खाद्य पदार्थ बनाया जा रहा है, जो चेक कर रहा है, जो इस बोल रहा है, जो ये मानक सिद्ध कर रहा है कि आपका पदार्थ ये बाजार में बेचने योग्य है और इसको खा के लोग बीमार नहीं होंगे, ये पदार्थ भोज्य पदार्थ के रूप में बिल्कुल मानक के अनुसार है और लोगों के लिए उपयोगी है। पर ये कौन साफ करेगा, ये कौन बताएगा? ये बताएगी हमारी गवर्नमेंट, ये बताएंगे हमारे अधिकारी जो अब तक केवल सोए पड़े हैं। हर साल खाद्य पदार्थों की चेकिंग होती है, एक टीम निकलती है, वो केवल समय होता है केवल त्योहार, वो समय होता है रक्षाबंधन, वो समय होता है ईद, वो समय होता है दिवाली, वो समय होता है होली। इसके अलावा कोई समय ऐसा नहीं होता जब ये टीम काम करती हो और जाके चेक करती हो।
और चेक करती है तो केवल केवल जब सूचना दी जाती है, जब कोई मामला हो जाता है, जब कोई आदमी इसका शिकायत करता है, तब टीम सक्रिय होती है और टीम जाके चेक करती है। इसके अलावा टीम का रूटीन जांच क्या होता है पता नहीं, क्या सैंपलिंग करते हैं, कहां जाते हैं, किसकी रिपोर्टिंग करते हैं, कुछ नहीं पता। कोई इनसे पूछने पर कोई जिम्मेदार इसके लिए बताएगा कि यहां पर अगर हमने आज हम यहां गए हैं तो लखनऊ के क्षेत्र में गए हैं, या दिल्ली के उस क्षेत्र में गए हैं, या राजस्थान के उस क्षेत्र में गए हैं, या मुंबई के उस क्षेत्र में गए हैं, जहां पर हम जाकर चेक करेंगे कि इतनी कंपनियों का हमने डाटा निकाला है, चेक किया है कि इनके मानक पूरे हैं कि नहीं है। केवल शिकायत पर ही कार्रवाई क्यों होती है, कि शिकायत पे ही काम क्यों होता है, केवल त्योहार पे ही काम क्यों होता है, यह हमारे आज भी अपने आप में बड़ा प्रश्न है। और केवल केवल इस मामले में खाना पूर्ति होती है और व्यापारी वर्ग जो इसमें जिसकी इसमें गलती होती है, इसमें से अपराध किया है, जो मिलावट कर रहा है, वो केवल जुर्माना देकर यहां से बाइज्जत बरी हो जाता है। बहुत कम मामले ऐसे होते हैं जहां पर इन मामलों में सजा होती है, क्योंकि सजा भी उन्हीं को होती है जिनके पास व्यवस्थाएं नहीं है, जिनकी सेटिंग नहीं है, जिनके जो तंत्र में अपनी घुसपैठ करके नहीं बैठे हैं, या जो व्यवस्थित नहीं कर पाते हैं चीज़ों को, या जो अपनी जांच को मैनेज नहीं कर पाते हैं, वही लोग इसमें सजा पाते हैं। बाकी सभी लोग बाकी सभी लोग केवल और केवल खाना पूर्ति करके एक जुर्माना अदा करके बच जाते हैं। हम लगातार देख रहे हैं कि इस तरह के जो मामले हैं ये पूरे देश में हैं। दोस्तों, आज हमारा जो मुद्दा है, ये एक मुद्दा केवल और केवल प्रदेश से जुड़ा नहीं है, ये पूरे देश से जुड़ा है, क्योंकि देश की जो आबादी है वही इस भोज्य पदार्थों को लेने वाली है, उपयोग करने वाली है। देश का प्रत्येक नागरिक इन पदार्थों का उपयोग करता है। जो मिलावट का सामान होता है, अगर वो खाता है तो निश्चित रूप से उसको नुकसान भी होता है और जहां तक देखा जाता है कई बार मौत भी हो जाती है। पर इसका जिम्मेदार जो भी है वो अब तक मौन है। हम खाद्य सुरक्षा अधिनियम बनाते हैं, हम खाद्य सुरक्षा प्राधिकरण बनाते हैं, तमाम तरह की बातें करते हैं, तमाम तरह की गाइडलाइंस बनाते हैं, पर उन गाइडलाइंस का अनुपालन कितना हो रहा है किसी को नहीं पता। खाद्य सुरक्षा अधिकारी या खाद्य विभाग के जो भी जिम्मेदार हैं, क्या वो जाके जांच करते हैं? केवल शिकायत पर जांच करना या केवल त्योहार पर जाके जांच करना, ये आपका समय नहीं है, ये आपका ड्यूटी नहीं है। आपका समय हमेशा यहाँ पर भी होता है कि आप एक जिम्मेदार अधिकारी होने के नाते तमाम ऐसी गाइडलाइंस हो जिनको पालन करें। केवल नोटिस भेजना, केवल जुर्माना लगाना आपका काम नहीं है। अगर सैंपल पकड़ा जाता है, चाहे वो बड़ी कंपनी हो चाहे छोटी कंपनी हो, सबके खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि दंडात्मक कार्रवाई नहीं होगी तब तक हमारे देश में मिलावटखोरी का धंधा है वो बंद नहीं होगा और इसकी चपेट में जो जनता आज आ रही है आगे भी आती रहेगी। तो मैं अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से देश के तमाम सरकार से और तमाम जिम्मेदारों से ये अनुरोध करना चाहूँगा कि आप सक्रिय होइए और मिलावटखोरी के धंधे को बंद करिए, क्योंकि अगर मिलावटखोरी का धंधा आप के कारण भी चल रहा है, अगर आप उस तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं या अगर आप जांच नहीं कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं इसकी भरपाई आपको भी करनी पड़ेगी। कोई ना कोई आपका भी ऐसा कोई खास होगा जो उस मिलावटखोरी के या मिलावटपूर्ण पदार्थ को ग्रहण करेगा, उसका भी नुकसान हो सकता है, उसके साथ भी अनहोनी हो सकती है। तो आज के चर्चा में इतना ही, अगली बार फिर वही मुलाकात। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।